जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 मई शनिवार के कुम्भ राशिफल के बारे में। आज का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा? आज ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की उदया तिथि नवमी तिथि है और शनिवार का दिन है। ये जो नवमी तिथि है ये सुबह दस बजकर तेईस मिनट तक रहेगी, उसके बाद दसवीं तिथि लग जाएगी। शनिवार की रात्रि में वैधृति नामक योग रहेगा, जो कि कार्यों के ठीक करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसके बाद स्थिर रोग योग रहेगा और आज शतभिषा नक्षत्र भी रहने वाला है। ये सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगा, उसके बाद पूर्व भाद्रपद नक्षत्र शुरू हो जाएगा। तो इन योगों में कुंभ राशि के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, चंद्रमा आपके लगन में विराजमान है और आज आज का दिन कुछ एक नई तरह की खुशियां आपके लिए लेकर आया है। आज आपकी सोच और प्लानिंग स्पष्ट रहेगी, आपकी कल्पना शक्ति अच्छी होगी और आज कुछ हद तक आपको बहुत अच्छे और कुछ अलग तरह के अनुभव होने वाले हैं। अगर आप अपने अधिकारियों से कोई रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो आप आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। अपने अधिकारियों से, अपने बॉस से आज आप बात कर सकते हैं। पारिवारिक मामलों में भी आज कोई बड़ा फैसला आप लेंगे किसी बात के सिलसिले में। इसके साथ ही धन लाभ का योग भी आपके लिए बना हुआ है। स्वास्थ्य आपका अगर खराब चल रहा था तो पहले से बेहतर आपका स्वास्थ्य आज दिखेगा। सामाजिक कार्यों से जुड़े लोगों के लिए आज अपना सामाजिक दायरा बढ़ता हुआ नजर आएगा। कोई नया मेहमान आपके घर में आ सकता है, जिससे उत्सव जैसा माहौल आपके घर का रहेगा। रोजमर्रा के जो काम हैं उनमें किस्मत आपका साथ देगी, आपकी इनकम भी अच्छी रहेगी। इसके अलावा आज आपके वो काम भी पूरे हो सकते हैं जो रुके हुए थे। पैसों के मामले में आज आप बेहद खास हो सकते हैं, कहीं ना कहीं से पैसे आने की उम्मीद आज आपकी रह सकती है। अगर कोई वाद विवाद की स्थिति होती है तो उसको आपको ज़रूर टालना होगा। किसी काम को लेकर अगर आप बहुत अधिक कॉन्फिडेंट थे तो आपको ओवर कॉन्फिडेंट होने से बचना है, वरना आप डगमगा सकते हैं। इस चीज़ पर ध्यान रखें। और देखिए, किसी पर भी डिपेंड होकर किसी काम को ना करें। अगर आप किसी पर डिपेंड होकर किसी काम को करते हैं उसका पूरे होने के बहुत कम चांसेस हैं। इसीलिए अपने बलबूते अपने काम को पूरा करने की कोशिश करें। इसके अलावा आज देखिए शनिवार का दिन है, तो आज आप सुबह की शुरुआत हनुमान पूजा के साथ करें। हनुमान पूजा शनि को प्रसन्न करने के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। आप हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं, जो आपके लिए आज के दिन अच्छी रहेगी। या फिर आप शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं शाम के समय एक सरसों के तेल का दीपक जलाकर। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।